Hello students, welcome back to our foundation. ये atoms and molecules chapter का पार्ट सिक्स है। इसमें हम लोग मोल कॉन्सेप्ट्स देखेंगे। तो उससे पहले हम लोग कुछ टर्म्स के बारे में जान लेते हैं। पहला है ग्राम एटॉमिक मास। देखिए, एटॉमिक मास हम लोग जानते हैं, जिसको डिनोट करते थे म्यू से। जैसे ऑक्सीजन का सिक्सटीन म्यू होता था, तो इसी को यहाँ नाम में देखिए ग्राम एटॉमिक मास है, तो इसी को हम लोग ग्राम से रिप्लेस कर देंगे ना, तो ये इसका ग्राम एटॉमिक मास बताएगा। तो ऑक्सीजन का एटॉमिक मास था सिक्सटीन म्यू, इसी को सिक्सटीन ग्राम कर दीजिएगा तो ये ऑक्सीजन का ग्राम एटॉमिक मास शो करेगा। कार्बन का ट्वेल्व म्यू होता है, तो इसको आप ग्राम से रिप्लेस कर दीजिए तो ये कार्बन का ग्राम एटॉमिक मास बताएगा। हाइड्रोजन का वन हो जाएगा इसी तरह। नाइट्रोजन का फोर्टीन होता था, फोर्टीन म्यू होता था एटॉमिक मास, तो इसका ग्राम एटॉमिक मास हो जाएगा फोर्टीन ग्राम। मतलब एटॉमिक मास को ग्राम में शो कर दीजिए, यही इसका ग्राम एटॉमिक मास बताएगा किसी भी एलिमेंट का। देखिए यहाँ पर डिफिनीशन है, the amount of substance whose mass is numerically equal. Numerically equal मतलब जिसका न्यूमेरिकल वैल्यू इक्वल हो टू इट्स एटॉमिक मास। तो जैसे ऑक्सीजन का एटॉमिक मास सिक्सटीन म्यू, इसमें न्यूमेरिकल वैल्यू क्या है सिक्सटीन, इसमें न्यूमेरिकल वैल्यू है। तो इसी को हम लोग यहाँ ग्राम में रिप्रेजेंट करेंगे तो ये इसका ग्राम एटॉमिक मास बताएगा। तो ऑक्सीजन का सिक्सटीन ग्राम हो गया, ये इसका ग्राम एटॉमिक मास हो गया। तो डिफिनीशन आप लोग देख लीजिए और याद कर लीजिए। मॉलिक्यूल के केस में भी सेम होता है। अगर ग्राम मॉलिक्यूलर का बात करेगा तो ओ टू एक मॉलिक्यूल है, ओ टू मॉलिक्यूल का मास हो जाएगा, मॉलिक्यूल का मास हम लोग निकालते हैं नंबर ऑफ एटम का मास ऐड कर लेते हैं, तो इसमें दो ऑक्सीजन से मिल करके बना है और एक ऑक्सीजन का मास होता है सिक्सटीन, दूसरा का भी सिक्सटीन, तो टोटल ओ टू मॉलिक्यूल का मास हो जाएगा थर्टी टू। तो ओ टू मॉलिक्यूल का मास हो गया थर्टी टू म्यू, इसी को आप ग्राम से रिप्लेस कर दीजिए तो ये ग्राम मॉलिक्यूलर मास बताएगा। मतलब किसी भी मॉलिक्यूल का मास अगर ग्राम में बताइएगा तो वो ग्राम मॉलिक्यूलर मास हो गया, एंड किसी भी एटम का मास ग्राम में बताइएगा तो वो ग्राम एटॉमिक मास हो जाएगा। तो मॉलिक्यूल्स एंड atoms के लिए कॉन्सेप्ट सेम चलता है, बस नाम चेंज हो जाता है। एंड देखिए यहाँ पे ऑक्सीजन का ही एग्जांपल लेते हैं। ऑक्सीजन इस ऑक्सीजन का एटॉमिक मास होता है सिक्सटीन म्यू, यही इसका sixteen gram gram atomic mass हो जाता है। एंड ये सिक्सटीन ग्राम जो है ये वन मोल ऑफ ऑक्सीजन भी बताता है, वन मोल ऑफ ऑक्सीजन।
मतलब 16 ग्राम में ऑक्सीजन का 1 मोल होगा। जैसे हम लोग बनाना खरीदते हैं मार्केट से, तो एक दर्जन जब बनाना खरीदते हैं तो इसमें 12 पीस बनाना होता है। उसी तरह यहाँ पे 16 ग्राम ऑक्सीजन आएगा तो वहाँ पे 1 मोल ऑक्सीजन हो जाएगा। अगर 32 ग्राम ऑक्सीजन आएगा तो इसका मतलब 2 मोल ऑक्सीजन हो जाएगा, 2 मोल ऑफ ऑक्सीजन हो जाएगा। अगर यहाँ पे 24 ग्राम ऑक्सीजन होगा तो यहाँ पे 24 by sixteen equal to one point five mole of oxygen हो जाएगा। मतलब किसी भी एटम का एटॉमिक मास को ग्राम में शो कीजिएगा तो वो ग्राम एटॉमिक मास बताएगा and gram atomic mass equal to 1 mole of that substance होता है। तो अगर कार्बन को ले, ऑक्सीजन का हम लोग ने, हम लोगों ने देख लिया कि ऑक्सीजन का एटॉमिक मास 16 होता है and gram atomic mass 16 gram होता है एंड 16 ग्राम में 1 मोल ऑफ ऑक्सीजन होता है। इसी तरह कार्बन का लीजिएगा तो कार्बन का 14 म्यू होता है एटॉमिक मास, इसको ग्राम एटॉमिक मास हो जाएगा, 14 म्यू है तो 14 ग्राम हो जाएगा इसका gram atomic mass and sorry twelve, twelve gram इसका हो जाएगा gram atomic mass and 12 gram में इसका 1 मोल ऑफ कार्बन हो जाएगा। मतलब किसी भी एटम का जितना एटॉमिक मास होता है उतना ही ग्राम एटॉमिक मास होता है उसका ग्राम में एंड उतना ग्राम में एक मोल पाया जाता है उस सबस्टांस का। अगर यहाँ पे 24 ग्राम ऑफ कार्बन है, इसका मोल आपसे पूछेगा तो कार्बन का एटॉमिक मास होता है 12 और यहाँ पे 24 ग्राम कार्बन का एटॉमिक मास है 12, इसका मतलब कार्बन का ग्राम एटॉमिक मास हो जाएगा 12 ग्राम और यहाँ पे 12 ग्राम में हो जाएगा 1 मोल ऑफ कार्बन। जितना ग्राम एटॉमिक मास होता है उतना में एक मोल पाया जाता है उस सबस्टांस का। तो यहाँ पे 12 ग्राम में हो जाएगा 1 मोल ऑफ कार्बन और यहाँ पे 24 ग्राम में पूछ रहा है तो 12 ग्राम में 1 मोल होता है तो 24 ग्राम में 2 मोल ऑफ कार्बन हो जाएगा, 2 मोल ऑफ कार्बन हो गया। मॉलिक्यूल के केस में भी सेम होता है। जैसे ओ टू एक मॉलिक्यूल है, इसका मॉलिक्यूलर मास हो जाएगा 16 plus sixteen equal to thirty two. इसका ग्राम molar mass देखिएगा तो ये हो जाएगा 32 gram, 32 mu atomic molecular mass है तो इसका ग्राम molar mass भी हो जाएगा। सिंपली इसको आप ग्राम से रिप्लेस कर दीजिए तो 32 ग्राम इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास हो गया। एंड 32 ग्राम मॉलिक्यूलर का मास का मतलब यह हो गया कि इसमें 1 मोल ऑफ ओ टू प्रेजेंट है।
हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का देख लीजिए, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल एच टू के फॉर्म में रहता है एंड हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का मॉलिक्यूलर मास हो जाएगा वन प्लस वन, एक हाइड्रोजन का मास होता है वन म्यू एक हाइड्रोजन एटम का। तो एक हाइड्रोजन एटम का, एक हाइड्रोजन एटम का एटॉमिक मास होता है वन म्यू, तो दो हाइड्रोजन एटम का एटॉमिक मास हो जाएगा one plus one two mu. इसी को ग्राम में कैलकुलेट कीजिएगा तो ये टू ग्राम हो जाएगा। मतलब हाइड्रोजन के एक मॉलिक्यूल का ग्राम मॉलिक्यूलर मास हो जाएगा टू ग्राम। एंड इस ये जो टू ग्राम मॉलिक्यूलर मास आया है इसका, इसका मतलब है कि टू ग्राम में एच टू का वन मोल ऑफ मॉलिक्यूल होगा, one of molecule of H two. मतलब किसी भी एटम का या मॉलिक्यूल का जो एटॉमिक मास होता है उतना ग्राम ही उसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास या ग्राम एटॉमिक मास होता है। एंड उतने ग्राम एटॉमिक मास में वन मोल ऑफ मॉलिक्यूल या एटम पाया जाता है। उसी अमाउंट को हम लोग molar mass बोलते हैं। मतलब mass of one mole of a substance is called molar mass. Carbon का वन मोल का मास कैलकुलेट कीजिए। कार्बन का वन मोल का मास हो जाएगा इसके ग्राम एटॉमिक मास के बराबर एंड ग्राम एटॉमिक मास होगा, एक मिनट, कार्बन का, एक मिनट, कार्बन का वन मोल हो जाएगा इसके ग्राम एटॉमिक मास के बराबर एंड ग्राम एटॉमिक मास होता है एटॉमिक मास के बराबर। अभी हम लोगों ने जब जो पढ़ा उसके अकॉर्डिंग एक मोल ऑफ किसी सबस्टांस का ग्राम एटॉमिक मास के बराबर होता है एंड ग्राम एटॉमिक मास होता है एटॉमिक मास के बराबर। तो कार्बन का एटॉमिक मास है ट्वेल्व, तो कार्बन का ग्राम एटॉमिक मास हो जाएगा twelve gram and one mole of carbon equal to हो जाएगा ट्वेल्व ग्राम। और वन मोल ऑफ सबस्टांस इसी को हम लोग molar mass बोलते हैं। तो कार्बन का molar mass हो गया ट्वेल्व ग्राम। सिमिलरली ऑक्सीजन का molar mass हो जाएगा सिक्सटीन ग्राम। ओ टू मॉलिक्यूल का molar mass हो जाएगा थर्टी टू ग्राम। इसी तरह नाइट्रोजन का molar mass हो जाएगा fourteen gram and N two molecule का मॉलिक्यूलर मास molar mass हो जाएगा fourteen plus fourteen equal to twenty eight gram. तो किसी भी atoms या मॉलिक्यूल्स का आपसे molar mass पूछेगा तो आप लोग सिंपली उस एटम का जो एटॉमिक मास होगा उसी को ग्राम में बता दीजिएगा, या फिर मॉलिक्यूल का जो मॉलिक्यूलर मास होगा उसको ग्राम में बता दीजिएगा।
तो आप लोगों ने molar mass जान लिया, ग्राम molar mass, ग्राम मॉलिक्यूलर मास जान लिया एंड ग्राम एटॉमिक मास जान लिया। नेक्स्ट हम लोग अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। Calculate the molar mass of the following substance. तो molar mass निकालना है, तो molar mass का मतलब हो गया ग्राम मॉलिक्यूलर मास, या अगर एटम है तो gram atomic mass, and gram atomic mass का मतलब हो गया atomic mass, and gram molecular mass का मतलब हो गया मॉलिक्यूलर मास। तो यहाँ पे इथाइलिन देखिए एक मॉलिक्यूल है, तो इसका molar mass पूछ रहा है, तो इसका molar mass निकालने के लिए हम लोग पहले इसका मॉलिक्यूलर मास निकालेंगे एंड मॉलिक्यूलर मास को ग्राम में कन्वर्ट कर देंगे, वही इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास हो जाएगा एंड ग्राम मॉलिक्यूलर मास ही molar mass होता है। तो कैलकुलेट करते हैं, सी टू एच टू है, तो यहाँ पे कार्बन का दो एटम है एंड हाइड्रोजन का दो एटम है, तो कार्बन के एक एटम का वेट होता है, सॉरी वेट नहीं, एटॉमिक मास होता है ट्वेल्व, तो दो का हो जाएगा twelve plus twelve, and hydrogen का एक एटम का एटॉमिक मास होता है वन, तो दो का हो जाएगा वन प्लस वन टू, तो ये twelve twelve twenty four plus two, ये हो गया ट्वेंटी सिक्स, ये हो गया मॉलिक्यूलर मास। इसको ग्राम में कन्वर्ट कीजिए तो ये ग्राम मॉलिक्यूलर मास हो गया एंड यही इसका molar mass होता है। एंड molar mass को हम लोग डिनोट करते हैं ग्राम पर मोल, शॉर्ट में मोल को एम ओ एल लिखते हैं। देखिए इधर यहाँ पे है unit of molar mass is gram per mole, इसको ग्राम पर मोल इस तरह डिनोट करते हैं। तो इसका आ गया 26 ग्राम पर मोल। नेक्स्ट क्या कैलकुलेट करते हैं, एच एन ओ थ्री का, हाइड्रोजन का वन होता है, नाइट्रोजन का फोर्टीन होता है एंड ऑक्सीजन का सिक्सटीन होता है एक का, तो तीन का कैलकुलेट कीजिए, थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो फोर्टीन और वन फिफ्टीन हो गया और ये हो गया फोर्टी एट, ये हो गया थ्री और ये सिक्स, तो ये सिक्सटी थ्री ये हो गया इसका molecular mass equal to sixty three gram, इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास हो गया। और इसी को molar mass में लिखना है तो इसका हो गया sixty three gram per mole molar mass.
तो इसी तरह नेक्स्ट क्या कैलकुलेट करते हैं, सल्फर मॉलिक्यूल का। तो एक सल्फर मॉलिक्यूल का मास 32 होता है, तो एस एट है, वन सल्फर एटम का एटॉमिक मास 32 होता है, तो इसको 8 से मल्टीप्लाई कीजिए तो ये आ जाएगा 256 इतना ये हो गया इसका मॉलिक्यूलर मास। तो 256 ग्राम हो गया इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास एंड 256 को ग्राम पर मोल लिख दिए तो ये हो गया इसका molar mass. तो अच्छे से समझ लीजिए, जो एटॉमिक मास होता है उतना ग्राम उसका मॉलिक ग्राम एटॉमिक मास होता है एंड उतना ग्राम में one molecule of that substance present होता है, one molecule of that substance या one atom of that substance जो भी दिया हुआ रहेगा। नेक्स्ट है, किसी भी सबस्टांस का वन मोल लीजिएगा तो इसमें उस सबस्टांस का six point zero two two into ten to the power twenty three होता है। यहाँ पे 23 atoms या मॉलिक्यूल्स पाया जाता है, यहाँ पे 23 होगा। तो जैसे हमने देखा कि one mole of carbon, one mole of carbon equal to twelve gram of carbon हो जाएगा प्रीवियस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग। एंड यहाँ पे मैंने बताया कि one mole equal to six point zero two two into ten to power twenty three atoms या मॉलिक्यूल्स होता है। तो वन मोल ऑफ कार्बन है, इसका मतलब एक मोल ऑफ कार्बन में six point zero two two into ten to the power three atoms होगा कार्बन का। इसका मतलब one mole of carbon equal to twelve gram of carbon हो गया। And one mole of carbon में अगर इतना एटम है तो वन मोल ऑफ कार्बन में भी इतना ही एटम होगा, क्योंकि ये दोनों इक्वल है। तो इसका मतलब ये हुआ ना कि आप वन मोल ऑफ कार्बन ले लीजिए या फिर वन मोल ऑफ ऑक्सीजन ले लीजिए, दोनों केस में one mole of carbon equal to six point zero two two into ten to the power twenty three atom होगा। And one mole of oxygen में भी six point zero two two into ten to the power twenty three atoms ही होगा। मतलब किसी भी सबस्टांस का वन मोल में six point zero two two into ten to power twenty three atoms या मॉलिक्यूल्स होता है। अगर यहाँ पे हम लोग ओ टू मॉलिक्यूल ले लेते हैं, one mole of O two molecule, देखिए मॉलिक्यूल और एंड एटम का कॉन्सेप्ट सेम चलता है, बस atoms के जगह, एलिमेंट्स के जगह एटम यूज करना है एंड जहाँ पे कंपाउंड आएगा वहाँ पे कंपाउंड का, जहाँ पे मॉलिक्यूल आएगा वहाँ पे मॉलिक्यूल का यूज करना है। तो one mole of O two molecule equal to भी six point zero two two into ten to the power twenty three molecules ही आएगा। मतलब एक मोल ऑफ ऑक्सीजन का one mole of O two molecule ले लीजिएगा तो उसमें जब आप नंबर ऑफ मॉलिक्यूल कैलकुलेट कीजिएगा तो six point zero two two into ten to power twenty three molecules ही आएगा। ये साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया है, काउंट किया है। जैसे कार्बन का ट्वेल्व ग्राम कार्बन ले लिया एंड कैलकुलेट किया कि इसमें कितना मॉलिक्यूल आता है, तो साइंटिस्ट को पता चला कि ट्वेल्व ग्राम ऑफ कार्बन में six point zero two two into ten to power twenty three molecule है। फिर साइंटिस्ट ने ओ टू, सॉरी इतना एटम है, फिर साइंटिस्ट ने ओ टू मॉलिक्यूल लिया, thirty two gram O two molecule लिया, O two thirty two O two का मॉलिक्यूलर मास है, तो thirty two gram O two का थर्टी टू ग्राम ओ टू का मॉलिक्यूल्स लिया एंड इसको कैलकुलेट किया कि इसमें कितना ओ टू मॉलिक्यूल्स है, तो यहाँ पे भी पता चला कि six point zero two two into ten to the power twenty three molecules ही आया। इसी तरह फिर अदर एक्सपेरिमेंट किया, नाइट्रोजन ले लिया, फोर्टीन ग्राम नाइट्रोजन लिया, इसमें कैलकुलेट किया तो इसमें भी six point zero two two into ten to the power twenty three atoms ही मिला। फिर नाइट्रोजन मॉलिक्यूल लिया, इसमें भी जब ये अट्ठाईस ग्राम लिया, देखिए यहाँ पे फोर्टीन ग्राम, अट्ठाईस ग्राम, बत्तीस ग्राम देख रहे हैं ना, ये इसका क्या है, ग्राम एटॉमिक मास है, ये ग्राम मॉलिक्यूलर मास है। मतलब ग्राम मॉलिक्यूलर मास में, ग्राम मॉलिक्यूलर मास को ही हम लोग molar mass बोलते हैं। मतलब किसी भी सबस्टांस का एक मोल लीजिएगा तो उसमें इतना एटम या मॉलिक्यूल पाया जाता है, इसी को एवोगाड्रोज नंबर बोलते हैं। जैसे एक और एग्जांपल देखते हैं, वाटर ले लीजिए, एच टू ओ, तो वाटर का मॉलिक्यूलर मास होता है, दो हाइड्रोजन है तो दो हाइड्रोजन के लिए दो एंड एक ऑक्सीजन है तो सिक्सटीन, मतलब टोटल एटीन हो गया। तो एटीन म्यू इसका मॉलिक्यूलर मास है, मतलब एटीन ग्राम इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास हो जाएगा एंड molar mass भी एटीन ग्राम ही हो जाएगा। एच टू ओ का molar mass, मतलब molar mass of H two O, molar mass of H two O eighteen gram हो गया। तो एक मोल ऑफ एच टू ओ में six point zero two two into ten to the power twenty three molecules पाया जाएगा।
कोई भी सबस्टांस हो, कोई भी एटम हो, कोई भी मॉलिक्यूल्स हो, उसका एक मोल आप जब आप लीजिएगा तो उसमें six point zero two two into ten to the power twenty three atoms या मॉलिक्यूल्स ही पाया जाएगा। अगर आप लोगों का यह कॉन्सेप्ट अभी क्लियर नहीं हुआ है तो आगे हम लोग कुछ क्वेश्चन इससे रिलेटेड सॉल्व करेंगे, उससे आपका यह कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर, क्लियर हो जाएगा। आप लोग बस इतना देखिए इसमें कि ग्रा-, एटॉमिक मास या मॉलिक्यूलर मास का जो न्यूमेरिकल वैल्यू होता है वही उस एलिमेंट का ग्राम मॉलिक्यूलर मास या ग्राम एटॉमिक मास होता है। एंड जितना ग्राम एटॉमिक मास होता है किसी भी मॉलिक्यूल का या एटम का, उसी को हम लोग उसका molar mass बोलते हैं। कार्बन का ग्राम एटॉमिक मास हो गया 12 ग्राम, तो इसी को हम लोग molar mass बोलेंगे। तो कार्बन का molar mass हो गया, molar mass of C equal to 12 gram. तो जितना ग्राम एटॉमिक मास या ग्राम मॉलिक्यूलर मास होता है उसी को molar mass बोलते हैं। एंड किसी भी सबस्टांस का एक मोल में 6.1 मोल में ऑफ एनी सबस्टांस 6.022 into ten to the power twenty three atoms या मॉलिक्यूल्स पाया जाता है। इतना क्लियर हो गया। नेक्स्ट है symbol represent 1 mole of atom. हाँ यही सेम बात है। तो देखिए ग्राम एटॉमिक या gram molecular mass equal to 1 mole of atom या मॉलिक्यूल हो गया। जितना एटॉमिक मास रहेगा उतना ग्राम में एक मोल ऑफ एटम हो जाएगा या एक मोल ऑफ मॉलिक्यूल हो जाएगा। एंड 1 मोल ऑफ एटम या मॉलिक्यूल में six point zero two twenty ten power twenty three atom होगा। एलिमेंट कोई भी हो, कोई भी एटम हो, कोई भी मॉलिक्यूल हो, अगर उसका 1 मोल आपने लिया है तो उसमें उस एलिमेंट का six point zero two two into ten to the power twenty three atoms या मॉलिक्यूल्स ही मिलेगा, कोई भी हो। ये ऑक्सीजन ले लीजिए या एच टू ले लीजिए, ओ टू ले लीजिए, ओ ले लीजिए, एन ले लीजिए, एच टू ओ ले लीजिए, सी टू एच टू ले लीजिए, एस एट ले लीजिए, कोई भी मॉलिक्यूल्स या एटम ले लीजिए, उसका 1 मोल आप लीजिएगा तो उसमें आपको six point zero two two into ten to the power twenty three atoms या मॉलिक्यूल्स ही मिलेगा। अब इससे रिलेटेड हम लोग कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं, तो जो भी कॉन्सेप्ट आपका क्लियर नहीं हुआ होगा वो यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। आप लोग पहले ट्राई कीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए एंड ये सारा क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। अगर नहीं सॉल्व होगा तो उसके बाद सॉल्यूशन देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, how many moles are 5 gram of calcium. 5 gram calcium में कितना मोल्स होगा? तो देखिए कैल्शियम है यहाँ पे, तो कैल्शियम का एक मोल में कितना ग्राम होगा, वन मोल ऑफ कैल्शियम में कितना ग्राम होगा, तो जितना इसका एटॉमिक मास होगा उतना ही वन मोल ऑफ कैल्शियम में उसका ग्राम, उतना ही ग्राम होगा, मतलब उतना ही उसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास होगा। तो कैल्शियम का हम लोगों ने पढ़ा था एटॉमिक मास फोर्टीन होता है, फोर्टी होता है। तो कैल्शियम का फोर्टी एटॉमिक मास है, इसका मतलब फोर्टी ग्राम इसका ग्राम एटॉमिक मास हो गया, एंड फोर्टी ग्राम में वन मोल ऑफ कैल्शियम होगा। तो फोर्टी ग्राम में वन मोल ऑफ कैल्शियम है तो फाइव ग्राम में कितना होगा ये कैलकुलेट कीजिए। फोर्टी ग्राम में वन है तो वन ग्राम में वन बाई फोर्टी हो जाएगा, इसीलिए फाइव ग्राम में हो जाएगा one by forty into five, इसको डिवाइड कीजिए, मतलब वन पॉइंट एट मोल हो गया। इसको फर्दर सॉल्व कीजिएगा तो ये zero point one two five mole हो गया। देखिए यहाँ पे नंबर ऑफ मोल पूछ रहा था, हम लोगों को पता है कि जितना एटॉमिक मास होता है उतना ग्राम में वन मोल होता है। तो इसका एटॉमिक मास फोर्टी था तो फोर्टी ग्राम में वन मोल हो जाएगा, तो फाइव ग्राम में मोल कैलकुलेट करना था, तो हम लोग इसको सिंपली कैलकुलेट कर लिए, यूनिटरी मेथड से हम लोगों ने यहाँ पे किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the mass of four mole of aluminium atom. तो एक एल्यूमिनियम एटम का मास होता है ट्वेंटी सेवन म्यू, एटॉमिक मास होता है ट्वेंटी सेवन म्यू एल्यूमिनियम का, तो इसका ग्राम एटॉमिक मास हो जाएगा twenty seven gram and twenty seven gram में वन मोल हो जाएगा। तो एक मोल में ट्वेंटी सेवन ग्राम है तो फोर मोल में कैलकुलेट कर लीजिए, इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, फोर इंटू ट्वेंटी सेवन हो जाएगा इक्वल टू एक सौ आठ ग्राम हो जाएगा, ये वन हंड्रेड एट आएगा, इसको आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो। देखिए यहाँ पे four mole of aluminium atom में कितना मास होगा ये पूछ रहा है, तो हम लोगों को पता है कि एक मोल में उसके एटॉमिक मास इतना मास होता है, तो एल्यूमिनियम का एटॉमिक मास था ट्वेंटी सेवन, तो एक मोल में ट्वेंटी सेवन मास हो जाएगा, तो फोर मोल में पूछ रहा था, इसी को ग्राम में बताना था। Calculate the number of atom in zero point two mole of sodium. देखिए एलिमेंट कुछ भी हो, एक मोल में किसी भी सबस्टांस के एक मोल में six point zero two two into ten to the power twenty three atoms या मॉलिक्यूल्स ही होना है। यहाँ पे सोडियम रहे या कुछ भी रहे, अगर उसका एक मोल रहेगा तो उसमें six point zero two two into ten to power twenty three atoms या मॉलिक्यूल्स ही रहेगा। तो एक मोल में इतना मॉलिक्यूल्स होता है या atoms होता है तो जीरो पॉइंट टू में निकाल लीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको six point zero two two into ten to power twenty three into zero point two, इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा twelve point four four into ten to power twenty two. इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये ten to power twenty two इतना आ जाएगा। नेक्स्ट है how many moles are nine point zero three three into ten power twenty three atoms of helium. तो यहाँ भी वही सेम कॉन्सेप्ट लगेगा, किसी भी एलिमेंट या मॉलिक्यूल्स या atoms जो भी हो, कोई भी हो, यहाँ पे six point zero two two into ten to power twenty three में एक मोल ही होना है, तो इतना में एक मोल होता है तो इतना में कैलकुलेट कर लीजिए। तो इसको आप six point zero two two into ten to power twenty three से डिवाइड कीजिए तो नंबर ऑफ मोल निकल जाएगा। इसको डिवाइड कीजिएगा तो यहाँ पे फिफ्टीन मोल आ जाएगा। यहाँ ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर है, ट्वेंटी थ्री है, ये डिवाइड हो जाएगा तो यहाँ पे टेन बच जाएगा। तो ये टोटल हो गया ninety point three three by six point zero two two. इसको डिवाइड कीजिए तो ये फिफ्टीन आ जाएगा, तो फिफ्टीन मोल इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट है calculate the number of iron atom in a piece of iron weighing two point eight gram. Two point eight gram iron दिया हुआ है एंड आयरन का सिंबल होता है एफ ई एंड इसका एटॉमिक मास होता है फिफ्टीन सिक्स म्यू, तो इसका ग्राम एटॉमिक मास हो जाएगा फिफ्टी सिक्स ग्राम और यही इसका molar mass भी हो जाएगा। कह रहा है calculate the number of iron atom, तो नंबर ऑफ एटम पूछ रहा है, तो हम लोगों को पता है कि वन मोल में six point zero two two into ten to power twenty three atoms होता है, तो हम लोग मोल कैलकुलेट कर लेंगे तो नंबर ऑफ एटम पता चल जाएगा। यहाँ पे देखिए वेट दिया हुआ है ग्राम में एंड फिफ्टी सिक्स ग्राम में वन मोल होता है, तो हम लोग को जब इसका आयरन का मोल पता चल जाएगा तो हम लोग आसानी से नंबर ऑफ एटम निकाल सकते हैं, क्योंकि one mole equal to Avogadro number इतना atoms होता है। तो यहाँ पे देखिए ट्वेंटी टू पॉइंट एट ग्राम में नंबर ऑफ मोल निकालना है हम लोगों को, जबकि इसका दिया हुआ है फिफ्टी सिक्स ग्राम, फिफ्टी सिक्स इसका एटॉमिक मास होता है, तो फिफ्टी सिक्स ग्राम इसका molar mass हो गया, मतलब फिफ्टी सिक्स ग्राम में वन मोल ऑफ आयरन हो जाएगा, वन मोल ऑफ आयरन हो जाएगा। तो टू पॉइंट एट ग्राम में कितना मोल होगा, तो इसको हम लोग निकालेंगे। फिफ्टी सिक्स ग्राम में वन मोल होता है तो वन ग्राम में वन बाई फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, इसीलिए टू पॉइंट एट ग्राम में कैलकुलेट करना है, तो ये हो जाएगा Zero point zero five mole. अब देखिए zero point zero five mole पता चल गया। अब हम लोग प्रीवियस क्वेश्चन जैसा इसको सॉल्व कर देंगे। वन मोल में six point zero two two into ten to power twenty three atoms है, तो zero point zero five moles में कितना हो जाएगा atoms. या फिर इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। हम लोगों को पता है कि 56 इसका एटॉमिक मास है, तो इसका molar mass भी 56 हो जाएगा आयरन का। तो आयरन का जब 56 molar mass है, इसका मतलब ये हुआ कि 56 ग्राम ऑफ आयरन में six point zero two two into ten to power twenty three atoms पाया जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग को 2.8 ग्राम में पूछ रहा है, तो डायरेक्ट यूनिटरी मेथड से निकाल सकते हैं कि 56 ग्राम में इतना है तो 1 ग्राम में हो जाएगा इतना बाई 56, इसीलिए 2.8 ग्राम में हो जाएगा इतना by 56 into two point eight. इसको आप लोग सॉल्व, इसको आप लोग सॉल्व कीजिए तो ये आ जाएगा three point zero one one into ten to power twenty two atoms. पहले जैसे बताया उस तरह भी निकाल सकते थे, उस तरह मैंने आप लोगों को बताया ताकि अगर मोल के थ्रू आपको निकालना है तो मोल से निकाल, नंबर ऑफ मोल कैलकुलेट करके नंबर ऑफ एटम निकाल लीजिएगा, या फिर डायरेक्ट भी इस तरह molecular mass, atom, atomic mass या मॉलिक्यूलर मास से निकाल सकते हैं। आप लोगों ने वीडियो पॉज करके क्वेश्चन सॉल्व किया था, नहीं बना था, उसके बाद आप लोग सॉल्यूशन देख रहे हैं। ये सॉल्यूशन देखने के बाद वापस से आप लोग सारा क्वेश्चन बनाइएगा। यहाँ पे जो भी इतना क्वेश्चन है ना, इसको अगर आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा ना खुद से, तो आपका ये मोलर कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा एंड इलेवेंथ में ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत हेल्प करने वाला है। नेक्स्ट है calculate the mass of one atom of carbon in gram. तो यहाँ पे एक एटम ऑफ कार्बन का मास पूछ रहा है ग्राम में, तो हम लोगों को पता है कि six point zero two two into ten to the power twenty three atom of carbon ले लेंगे तो इसमें वन मोल ऑफ कार्बन हो जाएगा and one mole of carbon equal to twelve gram of carbon हो जाएगा। तो इतना एटम का मास 12 ग्राम होता है, तो एक एटम का मास निकाल लीजिए। तो इसको सिंपली 12 से six point zero two two, twelve में six point zero two two into ten to power twenty three से डिवाइड कर दीजिए। तो इसको डिवाइड करने के बाद ये ट्वेंटी, ये ट्वेंटी, ये ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा ten to power minus twenty three, तो नीचे से ऊपर ले जाइएगा तो फिर इसको आप डिवाइड कीजिए तो ये हो जाएगा अप्रॉक्स, अप्रॉक्स टू के आएगा into ten to power minus twenty three gram. इसे इसको डिवाइड कीजिएगा तो अप्रॉक्स टू आएगा, एग्जैक्ट टू नहीं आएगा, वन पॉइंट नाइन नाइन ले लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which has more number of atom, 100 gram of sodium और 100 ग्राम ऑफ आयरन। देखिए किसमें सबसे ज़्यादा एटम होगा, तो जिसका ज़्यादा मोल होगा उसका उतना ज़्यादा, उसका ज़्यादा एटम होगा। अगर सोडियम का नंबर ऑफ मोल ज़्यादा आया 100 ग्राम में तो सोडियम का एटम ज़्यादा होगा, अगर आयरन का मोल ज़्यादा आया तो आयरन का एटम ज़्यादा होगा, क्योंकि 1 मोल में नंबर ऑफ एटम तो फिक्स है, एवोगाड्रोज नंबर इतना। तो नंबर ऑफ मोल कैलकुलेट कीजिए दोनों का, कंपेयर कीजिए किसका ज़्यादा है। तो सोडियम का मास होता है 23 एंड आयरन का भी हमने देखा 56, दोनों का ये अमाउंट सेम है। तो सोडियम का मोल हो जाएगा hundred by twenty three and iron का हो जाएगा हंड्रेड बाई फिफ्टी सिक्स। तो देखिए इसका वैल्यू ज़्यादा आ जाएगा, मतलब सोडियम का नंबर ऑफ मोल आयरन के नंबर ऑफ मोल से ज़्यादा हो जाएगा। तो सोडियम का नंबर ऑफ मोल ज़्यादा है इसीलिए सोडियम का एटम ज़्यादा हो जाएगा। आप लोग दोनों का नंबर ऑफ एटम कैलकुलेट कीजिए, ट्राई कीजिए कैलकुलेट होता है या नहीं। नंबर ऑफ मोल निकल गया तो एक मोल में six point zero two three into ten power twenty three atoms होता है, तो इसका जितना नंबर ऑफ मोल आया उसमें कैलकुलेट कर लीजिए नंबर ऑफ एटम एंड इसका जितना मोल आया उससे इसको मल्टीप्लाई करके number of atom of iron निकल जाएगा। How many grams of neon will have the same number of atoms as 4 gram of calcium. देखिए यहाँ पे पूछ रहा है कि 4 ग्राम ऑफ कैल्शियम में how many gram, same number of atom करना है ना, तो आप मोल का नंबर सेम कर दीजिए। जब मोल का नंबर सेम हो जाएगा तो एटम भी सेम हो जाएगा। तो कैल्शियम का कितना मोल है, 4 ग्राम ऑफ कैल्शियम है, तो कैल्शियम का एटॉमिक मास होता है 40, तो इसका मोल निकालिएगा, फोर, फोर्टी मास होता है, मतलब 40 ग्राम इक्वल टू 1 मोल हो जाएगा। तो यहाँ पे 4 ग्राम है, तो 40 ग्राम में 1 मोल होता है, तो 4 ग्राम में 1 बाई टेन मोल हो जाएगा। और यहाँ पे दोनों का आपको नंबर ऑफ एटम सेम करना है, तो कैल्शियम का 1 बाई टेन मोल लिए तो नियोन का भी 1 बाई टेन मोल ले लीजिए, तो दोनों का अगर सेम मोल ले लीजिएगा तो दोनों का नंबर ऑफ एटम सेम हो जाएगा। तो सोडियम का वन, सॉरी नियोन का एटॉमिक मास होता है 20, तो 1 मोल ऑफ नियोन हो जाएगा 20 ग्राम, 1 मोल ऑफ नियोन। तो यहाँ पे हम लोग 1 बाई टेन मोल लेना है नियोन का, तो 20 ग्राम में 1 मोल होता है, तो 2 ग्राम में 1 बाई टेन मोल हो जाएगा।
तो यहाँ पे how many gram of neon ही पूछ रहा था, तो दो ग्राम ऑफ नियॉन लीजिएगा तो वन बाई टेन मोल हो जाएगा, and four gram of calcium लीजिएगा तो वन बाई टेन मोल हो जाएगा। और जैसे ही दोनों का नंबर ऑफ मोल इक्वल हुआ, मतलब दोनों में नंबर ऑफ एटम भी इक्वल हो जाएगा। यहाँ देखिए number of convert twelve point zero four four into ten to power twenty three molecule of sulphur dioxide into mole. यहाँ पे देखिए सल्फर डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल का बात कर रहा है एस ओ टू, तो इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास कैलकुलेट कीजिए। जो ग्राम मॉलिक्यूलर मास आएगा उतना में एस ओ टू का gram molecular, molecular mass equal to molar mass हो जाएगा, and molar mass equal to one mole of sulphur dioxide हो जाएगा, and one mole of sulphur dioxide equal to हो जाएगा six point zero two two into ten to power twenty three molecules. तो इसको मोल में कन्वर्ट करना है, तो पहले तो आप लोग यहाँ पे ये देखिए कि मोल का बात कर रहा है, तो यहाँ पे मॉलिक्यूल कुछ भी हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। मोल एंड नंबर का डायरेक्ट रिलेशन होता है। किसी भी अमाउंट का one mole equal to six point zero two two into ten to power twenty three atoms या मॉलिक्यूल्स होगा। तो यहाँ पे इस मॉलिक्यूल्स या एटम से फ़र्क नहीं पड़ता। डायरेक्ट देखिए कि six point zero two two into ten to power twenty three में अगर एक मोल होता है तो इतना मॉलिक्यूल में कितना मोल होगा, तो इतना में वन होता है तो एक में हो जाएगा इतना by six point zero two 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 into ten to power twenty three and twelve point zero four four into ten to power twenty two में पूछ रहा है, तो आप इसको डिवाइड कीजिए। यहाँ पे टू टाइम्स हो जाएगा, यहाँ पे ten to power minus one हो जाएगा, तो ये जीरो पॉइंट टू आंसर आ जाएगा, मतलब जीरो पॉइंट टू मोल हो जाएगा। मोल और जब नंबर दिया हुआ हो ना, तो यहाँ पे एलिमेंट के बारे में सोचना ही नहीं है, क्योंकि एलिमेंट कोई भी हो, एटम कोई भी हो, वन मोल में six point zero two two into ten to power twenty three atoms या मॉलिक्यूल्स ही होना है। नेक्स्ट है what is the number of H two O molecule contain in zero point zero six gram of water. यहाँ भी हम लोगों ने सेम उसी कॉन्सेप्ट पे होगा, zero point zero six gram H two O में नंबर ऑफ मॉलिक्यूल, इसमें मॉलिक्यूल पूछ रहा है, molecule of H two O, तो एच टू ओ का मास होता है एटीन मॉलिक्यूलर मास, तो एटीन ग्राम में इसका six point zero two two into ten to power twenty three molecule हो जाएगा, तो जीरो पॉइंट जीरो सिक्स ग्राम में कैलकुलेट कर लीजिए।
सॉल्व कीजिए। विच कंटेन मोर मॉलिक्यूल्स, यहाँ पे 4 ग्राम ऑफ सी एच फोर है एंड 4 ग्राम ऑफ ओ टू है, तो कौन सा ज़्यादा मॉलिक्यूल कंटेन करता है? अभी हम लोगों ने पहले देखा था जिसका ज़्यादा मोल होगा उसका ज़्यादा मॉलिक्यूल होगा, तो इसका मोल निकालिए 4 बाई इसका मास हो जाए, मॉलिक्यूलर मास हो जाएगा कार्बन का 12 एंड हाइड्रोजन का 4 हो जाएगा, मतलब टोटल 16, एंड ऑक्सीजन का 4 बाई ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है ओ टू है तो इसका 32 हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसका नंबर ऑफ मोल ज़्यादा हो गया, तो अगर इसका मोल ज़्यादा है, सी एच फोर का मोल ज़्यादा है, इसका मतलब सी एच फोर का मॉलिक्यूल भी ज़्यादा होगा। ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसको अच्छे से पढ़िए, इसको खुद से सॉल्व कीजिए वीडियो पॉज करके, एंड नहीं हो तो फिर अभी सॉल्यूशन देखिए, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। अगर आपसे सॉल्व हो गया इसका मतलब आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो चुका है। तो वीडियो को पॉज कीजिए अभी एंड सॉल्व कीजिए क्वेश्चन को। देखिए आयंस, ATOMS, MOLECULES सबके केस में सेम ही कॉन्सेप्ट चलता है। तो इस केस में 0.051 ग्राम में कितना एल्-, एल्युमिनियम आयन प्रेजेंट है ये बताना है। पहले तो आप लोग ये देख लीजिए कि ए एल टू ओ थ्री जो ये मॉलिक्यूल है इसमें 1 molecule of A L two O three में दो मॉलिक-, दो एटम है एल्युमिनियम का, इसमें 2 एटम ऑफ एल्युमिनियम है। एक मॉलिक्यूल ऑफ एल्युमिनियम ऑक्साइड में 2 एटम है एल्यूमिनियम का। इसको आप लोग अच्छे से समझ लीजिए, ये आयन से बना हुआ है, ये आयन का कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़ा था। एल्युमिनियम पे प्लस थ्री का चार्ज होता है एंड ऑक्सीजन पे माइनस टू का चार्ज होता है। एंड इस तरह इसको क्रॉस ओवर करके जो हम लोग फॉर्मूला लिखते थे तो ये A L two O three हो जाएगा। इसको क्रॉस ओवर कीजिएगा तो इसका मतलब देखिए एल्युमिनियम ऑक्साइड जो है दो आयन से मिलकर के बना हुआ है, aluminium ion and oxygen ion से, and 1 molecule of aluminium oxide में 2 एटम है एल्युमिनियम का एंड 3 एटम है ऑक्सीजन का। ये कॉन्सेप्ट को अभी समझ लीजिए और इसको अलग रखिए। अब हम लोग देखते हैं कि 0.051 ग्राम में कितना मोल ऑफ एल्युमिनियम है या फिर एल्युमिनियम ऑक्साइड है या फिर कितना मॉलिक्यूल ऑफ एल्युमिनियम ऑक्साइड इतना ग्राम में है। देखिए अगर मॉलिक्यूल ऑफ एल्युमिनियम ऑक्साइड आपको पता चल जाएगा, देखिए यहाँ पे 1 मॉलिक्यूल में 2 एटम है एल्युमिनियम आयन का, तो 2 मॉलिक्यूल में हो जाएगा 4 एटम ऑफ एल्युमिनियम आयन। इसी तरह 10 मॉलिक्यूल में हो जाएगा 20 एटम ऑफ एल्युमिनियम आयन। मतलब अगर टोटल मॉलिक्यूल हम लोग को पता चल जाए यहाँ पे कि टोटल मॉलिक्यूल कितना है एल्युमिनियम ऑक्साइड का, तो हम लोग नंबर ऑफ एल्युमिनियम आयन निकाल सकते हैं, क्योंकि हम लोगों को पता है कि 1 मॉलिक्यूल में 2 एल्युमिनियम आयन है।
ठीक है, ये पता चल गया आप लोगों को अच्छे से। अब हम लोग को मेन टारगेट हो गया number of molecule of aluminium oxide निकालना। तो number of molecule of aluminium oxide निकालने के लिए हम लोगों को molar mass जानना होगा। molar mass होगा equal to gram molecular mass and gram molecular mass होगा equal to molar mass, sorry molecular mass के। तो मॉलिक्यूलर मास हम लोग कैलकुलेट करते हैं एंड हम लोगों को पता है मॉलिक्यूलर मास किस तरह निकाला जाता है। जितना भी एटम है वो सबके मास को ऐड किया जाता है। तो एल्युमिनियम का हो जाता है ट्वेंटी सेवन इंटू दो एटम है तो ये हो गया फिफ्टी फोर एंड ऑक्सीजन का होता है सिक्सटीन, तो यहाँ पे थ्री एटम है तो ये हो गया फोर्टी एट। दोनों को ऐड कीजिएगा तो ये वन हंड्रेड टू ग्राम हो गया। मतलब A L two O three जो वन मॉलिक्यूल है, वन मॉलिक्यूल में एक सौ दो, वन मॉलिक्यूल का मॉलिक्यूलर मास एक सौ दो म्यू हो गया एंड इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास हो जाएगा एक सौ दो gram equal to molar mass हो गया। मतलब वन मोल में एक सौ दो ग्राम होता है, या फिर यूँ कहें कि एक सौ दो ग्राम में वन मोल होता है। तो zero point zero five one में कितना मोल होगा, तो इस तरह नंबर ऑफ मोल निकल जाएगा एंड नंबर ऑफ मोल निकल जाएगा तो नंबर ऑफ एल मॉलिक्यूल्स भी निकल जाएगा। या फिर डायरेक्ट देख लीजिए कि एक सौ दो ग्राम में six point zero two two into ten to power twenty three molecules होगा, क्योंकि ये वन मोल है, वन मोल में इतना मॉलिक्यूल्स ही होता है। और हम लोगों को नंबर ऑफ मॉलिक्यूल निकालना है जीरो पॉइंट फाइव वन ग्राम में, तो एक सौ दो ग्राम में इतना मॉलिक्यूल है तो वन में हो जाएगा इतना बाई एक सौ दो एंड जीरो पॉइंट फाइव वन में हो जाएगा, इसमें जीरो पॉइंट फाइव वन से मल्टीप्लाई कर दीजिए। इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो इसका आंसर आ जाएगा, सॉरी यहाँ पे देखिए ये है zero point zero five one, तो इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो ये आ जाएगा zero point zero zero three zero one one into ten to power twenty three. ये मैंने कैलकुलेटर से सॉल्व किया है, आप लोग देख लीजिएगा। फिर इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो ये आ जाएगा three point zero one one into ten to power twenty molecule, इतना molecule of A L two O three आ गया। तो हम लोगों को पता है one molecule of A L two O three में टू मॉल टू ions प्रेजेंट है, two ions of aluminium present है, तो इतना मॉलिक्यूल में कितना होगा, तो इसे सिंपली टू से मल्टीप्लाई कीजिए तो ये आ जाएगा six point zero two two into ten to power twenty ions of aluminium.
अगर इसमें आप लोगों को ऑक्सीजन आयन पूछता तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल था three point zero one one into ten to power twenty, तो ऑक्सीजन का पूछता तो वन मॉलिक्यूल में तीन ऑक्सीजन है तो इतना मॉलिक्यूल में इतना ऑक्सीजन हो जाएगा, थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए। ये क्वेश्चन, क्वेश्चन को आप लोग देखिए एंड दूसरे तरीका से इसको सॉल्व करने का आप लोग किस कोशिश कीजिए। इसको सॉल्व करने का और भी तरीका है, वो मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। आप लोग पहले इसमें, अ, इसका हम लोगों ने मॉलिक्यूलर मास निकाला था तो वो आया था 102 ग्राम। तो देखिए 102 ग्राम में एल्युमिनियम 27 है, तो सॉरी 27 टू जा 54 है, तो 102 ग्राम में 54 ग्राम एल्युमिनियम प्रेजेंट है। इसका मॉलिक्यूलर मास है एक सौ वन हंड्रेड टू ग्राम और वन हंड्रेड टू ग्राम में 54 ग्राम एल्युमिनियम प्रेजेंट है and 48 gram oxygen present है। तो हम लोगों को नंबर ऑफ एल्युमिनियम बताना था, तो हम लोगों ने एल्युमिनियम का इस मॉलिक्यूल में मास निकाल लिया। तो 102 ग्राम में 54 ग्राम ऑफ एल्युमिनियम है, तो इतना ग्राम में कितना ग्राम ऑफ एल्युमिनियम है वो निकाल लीजिएगा and number of gram of aluminium निकल गया तो उससे फिर आप लोग नंबर ऑफ एल्युमिनियम आयन निकाल लीजिएगा, सिंपल।
इस चैप्टर का पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दिया गया telegram channel पे मिल जाएगा। आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.